नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे Bihar के उस 80 साल के योद्धा के बारे में जिसने अपना हाथ खुद काटकर गंगा में बहा दिया था। जी हां, हम बात कर रहे हैं Babu Veer Kunwar Singh के बारे में। अंग्रेजी सत्ता को जड़ से हिलाकर रख देने वाला अठारह सौ सत्तावन की वह क्रांति जिसके बाद से देश के कोनों-कोनों में आजादी की चिंगारी भड़क उठी। मंगल पांडे ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह का बिगुल फूंक दिया था। कई राजा उस लड़ाई में कूद पड़े थे। Bihar में इस लड़ाई का नेतृत्व Babu Kunwar Singh ने किया था। कहा जाता है कि Babu Kunwar Singh ने अंग्रेजों को मात देने के लिए अपनी कलाई को काटकर गंगा में बहा दिया था। आइए विस्तार से जानते हैं Bihar के वीर सपूत Babu Veer Kunwar Singh के बारे में। Veer Kunwar Singh का जन्म Bihar के भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव के प्रसिद्ध भोज वंश परिवार में Veer Kunwar Singh का जन्म उन्नीस सौ सतहत्तर में हुआ था। उनके पिता का नाम तेज कुंवर सिंह था। पिता की मौत के बाद Babu Veer Kunwar Singh 1830 में गद्दी पर बैठे थे। Veer Kunwar Singh के पास बड़ी जमींदारी थी। उनके बारे में कहा जाता है कि बचपन से ही Veer Kunwar Singh खेल खेलने के बजाय घुड़सवारी, निशानेबाजी, तलवारबाजी का शौक रखते थे। उनके बारे में यह भी कहा जाता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज के बाद वे दूसरे ऐसे योद्धा थे जिन्हें गोरिल्ला युद्ध नीति में माहिर थे। Babu Kunwar Singh शाहाबाद की जागीरों के मालिक थे। आज़ादी के जंग में कूदे Babu Kunwar Singh ने 27 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को दानापुर के सिपाही, भोजपुरी जवानों और अन्य साथियों के साथ मिलकर आरा नगर पर कब्जा कर लिया था। इस विजय को आरा विजय के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर Veer Kunwar Singh ने जेल तोड़कर कैदियों को मुक्त करवाया था। इसके बाद ही उन्होंने यहाँ के खजाना भी लूट लिया था। इसके बाद 2 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को Veer Kunwar Singh ने बीबीगंज में अंग्रेजी सरकार के छक्के छुड़ा दिए थे। अंग्रेजी सेना ने आरा पर हमला करने का प्रयास किया, लेकिन Babu Veer Kunwar Singh ने अंग्रेजों के इस मंसूबे पर पानी फेर दिया। Veer Kunwar Singh को और अंग्रेजों के बीच बीबीगंज और बिहिया के जंगलों में घमासान लड़ाई हुई, जिसमें Veer Kunwar Singh को हार का सामना करना पड़ा, लेकिन इसके बाद भी हौसला नहीं टूटा। इसके बाद वे Bihar छोड़कर मध्य प्रदेश की रीवा की ओर निकल गए, जहां उनकी मुलाकात नाना साहेब से हुई। इसके बाद वह एक और जंग करने के लिए बांदा से कालपी पहुंचे, लेकिन सर कॉलिन के हाथों तात्या टोपे की हार के बाद वे लखनऊ आ गए। कहा जाता है कि Babu Veer Kunwar Singh रामगढ़ के बहादुर सिपाही के साथ बांदा, रीवा, आजमगढ़, वाराणसी, बलिया, गाजीपुर एवं गोरखपुर में सक्रिय रहे। इसके बाद अंग्रेजों ने लखनऊ पर भी कब्जा कर लिया। इसके बाद Veer Kunwar Singh Bihar की ओर वापस लौटने लगे। कहा जाता है कि जब वे जगदीशपुर जाने के लिए गंगा पार कर रहे थे, तभी अंग्रेजी सैनिकों ने उन्हें घेरने का प्रयास किया। गोलियां चला दी गई, जिसमें से एक गोली Babu Veer Kunwar Singh के हाथ में लगी। इस दौरान उन्होंने अपनी कलाई काटकर नदी में बहा दी और अपनी सेना के साथ जंगलों की ओर चले गए। इसके बाद 23 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को अंग्रेजी सेना को पराजित करने के बाद वे जगदीशपुर पहुंचे।
वे बुरी तरह से घायल थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के इस महान नायक का 26 अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को निधन हो गया। भोजपुर आज भी अपने वीर सपूत बाबू Veer Kunwar Singh की विरासत को संजो कर रखा हुआ है। यहाँ उनका किला है। इस किले की देखरेख ठीक से नहीं होने के कारण इस किले की हालत जर्जर होती जा रही है। सन 2005 में इस किले का जीर्णोद्धार किया गया, लेकिन इसके लिए सरकार से काफी लड़ाई लड़ी। इस किले में आपको बाबू Veer Kunwar Singh की फोटो देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर पटना संग्रहालय से लाकर कई पुराने समय के हथियार भी रखे गए हैं। Bihar से जुड़े हुए और भी ऐतिहासिक व्यक्तियों के बारे में जानने के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।